नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। बात करने वाले हैं दोस्तों Brightcom group स्टॉक के बारे में। सो गाइस, इस स्टॉक पे अगर चर्चा करें तो कहीं ना कहीं इस स्टॉक पे एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिल रहा है, काफ़ी अच्छी तेज़ी इस स्टॉक पे देखने को मिल रही है। लगातार दिन प्रतिदिन दोस्तों इस स्टॉक पे अपर सर्किट नजर आए। अब जिस प्रकार दोस्तों कंपनी का लास्ट एक महीने के अंदर शानदार रिटर्न निकल के आ रहा है, कहीं ना कहीं कंपनी ने दोस्तों लास्ट लेट नाइट को भी दोस्तों एक ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी किया था दोस्तों इन्वेस्ट वीकली अपडेट्स के नाम से। तो फिलहाल इस अपडेट में क्या नज़र आने वाला है और साथ ही साथ इस स्टॉक के टारगेट क्या नज़र आ रहे हैं, प्राइस पर चर्चा करी जाए तो नौ रुपये इकसठ पैसे पर आज का सेशन काफ़ी अच्छा क्लोज हुआ है। साथ ही साथ इंप्रूवमेंट काफ़ी अच्छी नजर आई। आज की गिरावट नौ रुपये सोलह पैसे तक भी नजर आई है इस स्टॉक पे। पर लास्ट पिछले पांच मार्केट सेशन का डेटा आप लोग को मिलने वाला है नहीं, क्योंकि लास्ट पिछले एक महीने के अंदर ही पांच सेशन इस स्टॉक पे चले हैं। अब दोस्तों कहीं ना कहीं इस स्टॉक पे तेजी के लिए कहीं ना कहीं जो ग्रीन सिग्नल है वो फिर से नजर आ रहे हैं। लगातार दोस्तों इस स्टॉक पे बायबैक कंटिन्यूसली लंबे वक्त से देखने को फिर से नजर आए। आज के सेशन पर ही अगर हम बात करें वॉल्यूम की, तो दोस्तों वॉल्यूम कुछ ज़्यादा खास रहने वाली है नहीं, क्योंकि ओनली पैंतालीस लाख शेयर का दोस्तों काउंटर पर कारोबार नजर आया। बायबैक वापस नजर आ रहा है। अब प्री ओपन मार्केट के लिए अगर बात की जाए, अब नेक्स्ट सेशन के लिए जो बायबैक लगा है साढ़े सत्रह लाख से अधिक शेयर दोस्तों बायबैक पे लगे हैं और लगभग छियासी हज़ार चार सौ छियानवे शेयर की जो टोटल क्वांटिटी है वो सेलिंग पे लगी है। यानी कि कहीं ना कहीं बायबैक भी ज़्यादा देखने को मिल रहा है, कई गुना दोस्तों जो है ज़्यादा जो बायबैक है सेलिंग के मुकाबले बायबैक रहने वाला है। अब दोस्तों बायबैक जिस प्रकार कंटिन्यूसली स्ट्रॉन्ग नज़र आ रहा है तो इस स्टॉक के टारगेट भी हाई बताए जा रहे हैं एक्सपर्ट के मुताबिक। अब आज की सेशन पर अगर हम बात कर ले तो दोस्तों इस स्टॉक पे काफ़ी शानदार मूव नजर आया, लगातार एक अच्छी इंप्रूवमेंट नजर आई और लगातार दोस्तों इसका जो लो हाई रहने वाला है तो वो छः रुपये अस्सी पैसे के आसपास रहने वाला है। और हाई की अगर हम बात करें पिछले वन ईयर की तो बाईस रुपये पचानवे पैसे। मौजूदा जो डेटा है वो कहीं ना कहीं काफ़ी शानदार रहने वाला है। जो शेयर में दोस्तों कहीं ना कहीं एकदम खम वाली जो तेजी है वो फिर से मंडरा रही है और लगातार इस स्टॉक पे इंप्रूवमेंट तो खासकर था ही, पर अभी कंपनी का चार्ट पैटर्न अगर देखा जाए तो वो काफ़ी शानदार निकल के आ रहा है, क्योंकि चार्ट पैटर्न अभी जिस प्रकार अच्छा मूव कर रहा है, एक अच्छी तेज़ी की तरफ बढ़ रहा है, तो इसमें कहीं ना कहीं एक अच्छा इंप्रूवमेंट के साथ साथ दोस्तों एक अच्छा ग्रोथ देखने को मिल रहा है। पर ग्रोथ देखने को मिल रहा है। कंपनी ने दोस्तों अपने बिजनेस मॉडल को लेकर अपडेट जो जारी किया है तो इसमें कंपनी ने अपने टोटल बिजनेस को एक्सपेंड किया है कि कंपनी आगे चलकर किस प्रकार अपने बिजनेस को ग्रो करने वाली है, कंपनी का जो बिजनेस है वो किस तरीके से कार्य करने वाला है। तो टोटल तरीके से इस चीज़ को दोस्तों कंपनी ने एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। मानकर चलते हैं कि कंपनी ने इस डेटा को टोटल तरीके से नए बिजनेस मॉडल को दोस्तों इंक्रीज करने के लिए टोटल जो एक्सपेंस यहाँ पे जो एक जो क्लियरेंस के साथ जो डेटा शेयर किया है अपने लिए, तो दोस्तों वो चीज़ें तो कंपनी ने क्लियर कर दी। मानकर चलते हैं वो तो कंपनी ने एक अच्छा अपडेट यहाँ पे जारी किया है, पर कंपनी के अंदर दोस्तों जो नेगेटिविटी अभी मौजूदा समय के अंदर अवेलेबल है तो कंपनी उन चीज़ों को ही दूर नहीं कर रही, तो कंपनी बिजनेस मॉडल को आगे क्या प्रोवाइड कर पाएगी। क्योंकि मेन चीज़ है अभी कि कंपनी के अंदर दोस्तों सबसे पहली है कि कंपनी ने दोस्तों अभी क्वार्टर फोर का जो डेटा है वो अभी तक जारी नहीं किया। उसके बाद बचता है क्वार्टर वन का डेटा भी पेंडिंग चल रहा है। साथ ही साथ कंपनी के अभी ट्रेडिंग सेशन स्टार्ट हुई नहीं है। कंपनी ने दोस्तों लास्ट जो अपडेट निकल के आई थी, जो शनिवार को निकल के आई थी, उसमें कंपनी ने बताया था कि कंपनी की जो रिजल्ट्स है वो जल्द ही आने वाले हैं और कंपनी की जो ट्रेडिंग सेशन है वो जल्द ही चालू होने वाली है, जो नॉर्मल में एक दो दिन में देखने को कहीं ना कहीं नज़र आ सकता है। डेटाबेस तो इस प्रकार देखने को मिल रहा है कि कंपनी ने आज सब कुछ सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दिया हो, आज जो समस्या थी वो सब दूर कर दी हो, पर ऐसा कुछ कंपनी के अंदर चल नहीं रहा है कि जिस प्रकार कंपनी लगातार अपडेट पे अपडेट जारी कर रही है कि कंपनी के अंदर टोटल जो समस्या है वो सॉल्व हो चुकी है। तो अभी मेन चीज़ यही देखने को मिल रही है कि आखिरकार कंपनी का सबसे बड़ा जो लोचा है वो इसी बेसिक पे बना हुआ है। तो कंपनी आगे चलकर एक अच्छी कैपेबिलिटी के साथ अगर अच्छी ग्रोथ कर पाती है तो कंपनी अच्छा डेटा प्रोवाइड कर पाएगी, वरना दोस्तों कंपनी के अंदर जो डेटा भी बना हुआ है तो वो ऐसा ही देखने को नजर आएगा। इसके अलावा कुछ जो है कंपनी के अंदर रिकवरी हो नहीं रही है, कंपनी की जो सेल थी वो कंटिन्यूसली गिर चुकी है। कंपनी का लास्ट टाइम जो डेटा निकल के आया था उसमें देखने को मिला था कि कंपनी की सेल गिरी है। अब कंपनी की सेल गिर रही है तो कहीं ना कहीं कंपनी के निवेशकों का लॉस भी बढ़ा है। तो इसी के चलते कंपनी में दोस्तों कंपेरिजन के मुकाबले अगर हम बात करें पक्ष विपक्ष की, तो कंपनी की जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है वो काफ़ी ज़्यादा गिर चुकी है। अभी वर्तमान में साढ़े अट्ठारह परसेंट से भी नीचे कंपनी के अंदर स्टॉक के जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है वो नीचे नजर आ रही है। तो ये चीज़ें कंपनी को सुधार पे आवश्यकता है। कंपनी दोस्तों अब अभी के टाइम भले अपने ट्रेडिंग सेशन को हाथ जो अभी वर्तमान में चालू कराया या ना कराई, कंपनी रिजल्ट जारी या करे ना करे, पर कंपनी के अंदर जो भी नेगेटिव समस्याएं चल रही है, जो प्रॉब्लम चल रही है, उन प्रॉब्लम्स को दूर करना चाहिए। और खासकर मैं तो सेबी के लिए एक चीज़ कहूँगा कि सेबी को इस चीज़ पर कड़ा से कड़ा एक्शन लेना चाहिए कि कंपनी के अंदर जितने भी जो खामियाँ हैं उनको सबसे पहले दूर किया जाना चाहिए, उसके बाद ही कंपनी के ट्रेडिंग सेशन स्टार्ट करनी चाहिए। तो ये चीज़ मेन टॉपिक के तौर पर नजर आ रही है। उम्मीद करूंगा जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर देना और जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना। और आपकी नज़र में कोई पेनी स्टॉक हो तो उसकी जानकारी कमेंट में पिन कर देना, एनालिसिस करके आपको जल्दी बता दिया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय Shri Krishna. Thanks for watching this my video.